प्राचलिक फलनों का अबकलन पिश्णावली 8.8 देखे इस्पष्ट फलन अब प्राचलिक फलन में एक सूत्र जो आपको याद रखना आवज सेक है वे सूत्र है देखे वो जो सूत्र है वे है डी वाई अपॉन डी एकस बराबर डी वाई अपॉन डी टी अपॉन डी एकस अपॉन डी टी देखे यदि हमें दो फलन एकस और वाई दे जाएं और उन दोनों का डी वाई अपॉन डी एकस का मान याद करवाए तो देखे जो y का अपकलन होगा वो होगा dy upon dt अब तता जो x का अपकलन होगा वो dx upon dt होगा अब आप इस सूत्र का यूज कैसे करेंगे तो आएए हम बताते हैं प्रिशन नमबर 1 में देखे जो प्रिशन नमबर 1 है हमारा है वो है यदि x वरावर 80 का स्क्वार तता y वरावर 280 तब dy upon dx का मान गयाद कीजिए देखे हमें x और y दो फलन दे दे गए है हमें इन दोनों फलनों से dy upon dx का मान गयाद करना मतलब हमें अपकलन करना है इन दोनों का तो हम पहले क्या करेंगे हम x का अपकलन करेंगे देखे x का आप कलनोंगा dx upon dt हमने बताया था आपको सूतर भेढ़ जो x का आप कलनोंगा वो dx upon dt होगा क्या करना है एटी का इसक्वार का आप कलन करना है तो 80 के स्कवार अब देखे dx बराबर dx upon dt बराबर देखे 80 का 80 का square का अपकलन कैसे करेंगे चो यह घात है ना यह नीचा जाएगी 280 हो जाएगा तसा उसकी घात में से एक घात घट जाएगी मतलब उसी घात में जितनी घात है उसमें से एक घट जाएगी मतलब 2 में से एक घट जाएगी यहाँ अगर करेंगे अब y का अब कलन करेंगे तब y कमान क्या हमारे पास y वराबर 280 तब हमें अब दोने पक्षों में क्या करना अब कलन कर देंगे तो लिखेंगे dy upon dt D upon DT और 2 A T का अब कलन तो लेखेंगे D Y upon DT देखें 2 को हम भाल ले लेंगे और D upon DT A T का अब कलन करेंगे तो देखें D Y upon DT देखें जो D का अब कलन होगा वन आएगा जब D का अब कलन करेंगे तो उसका वन आएगा अब देखें हमने D Y का भी अब कलन कर लिया और X का भी अब कलन कर लिया अब हमने दोन अब कलन कर लिये और हमें अब क्या करना है अब D Y upon D X का मान क्या करना तो हमने बताया था dy upon dx का formula क्या था dy upon dx बरावर dy upon dt upon dx upon dt हमने बताया था dy upon dx का formula dy upon dt upon सबका upon dx upon dt तो हमारे पास dy upon dt का मान क्या है हमारे dy upon dt का मान put कर लेंगे जो हमारा मान आया था तो हमारे dy upon dt का मान कितना आया था 2A तो हम यह 2A लिख लेंगे अब हम देखाँगे DX upon dt कमान कितना आया था तो देखे DX upon dt कमान आया था 280 तो हम यहाँ क्या करेंगे upon में 280 लिख लेंगे अब क्या करेंगे देखे 2A से यह 2A कट जागा अब बचाएगा यहाँ उपर कुछ नहीं बचा था हम इसलिए one मान लेंगे अब बचाएगा हमारे पास one upon t हमारे पास dy upon dx का जो मान ग्याद हुआ है वो ग्याद हुआ है one upon t तो हमने इसके क्या कर लिए dy upon dx का मान ग्याद कर लिया है अब आते हैं प्रिसन नमबर 2 पर देखे हमारे पास जो फिर्सन नंबर 2 है वै है यदि X बराबर कोश ठीटा तथा Y बराबर साइंट ठीटा तब D Y अपूं D X का मान गयाद की दिये हमें देखे X और Y दो पद्दे दी गए है और जिसका हमें X का भी अपकलन करना और Y का भी अपकलन करना है और टोटल हमें d y upon dx का मान ग्यात करना है तो हम क्या करेंगे पहले x का अपकलन करेंगे फिर y का तो हम करते हैं x वराबर क्या हमेरे पास कोश ठीटा तो देखिए हम x का अपकलन करेंगे दोनों पक्छों में क्या करेंगे अपकलन करेंगे तो x का अपकलन क्या होगा dx upon dt करना किसका d upon dt cos theta का देखे dx upon dt देखे cos theta जो अपकलन होगा वो होगा minus के sin theta तो देखे हमने x का अपकलन कर दिया अब हम करेंगे y का अपकलन तो देखे y परावर हमारे पस क्या है sin theta अब क्या करेंगे हम दोन पक्चों में अपकलन कर देंगे तो लिखेंगे dy upon y का अपकलन क्या होगा dy upon dt और किसका करना sin theta का तो d upon dt sin theta तो देखे sin theta का अपकलन होगा dy upon dt sin theta का अपकलन होगा cos theta अब देखे हमने dy upon dt का मान लिया लिये और dx upon dt का मान ज्याद कर लिये हमने तो देखे हमने एक सुत्र बताया था कि dy upon dx का मान ज्याद करने के लिए वह था dy upon dx बरावर dy upon dt upon dx upon dt तो देखे dy upon dt का मान कितना था कोश ठीटा था हम कोश ठीटा पूट कर देंगे अब देखे कोश ठीटा पूट कर देखे कोश ठीटा पूट साइन ठीटा बरावर क्या होता कोश ठीटा माइनस के साइन ठीटा बरावर होता माइनस के कोश ठीटा तो हमने क्या कर लिए इसका dy upon dx का मान ज्याद कर लिया है अब आते हैं प्रिशन नमबर तीन पर देखे प्रिशन नमबर जो तीन है वह हैं यदि x बरावर a ब्रैकिट कोश ठीट प्लस के साइन ठीटा था y बरावर a ब्रैकिट के साइन ठीट माइनस के कोश ठीटा तब dy upon dx का मान ज्याद कीजे तो हम पहले क्या करेंगे x का अपकलन करेंगे फिर y का अपकलन करेंगे फिर dy upon dx का मान ज्याद करेंगे तो हम पहले X का अपकलन करते हैं देखें, हम क्या करेंगे हमने X बराबर हमारे पास था A, ब्रैक्ट के कोस्टी प्लस के С, Lawrence तो हम क्या करेंगे दोनों फख्शों में अपकलन कर देंगे तो लिएक़ देखे, X का अपकलन क्या होगा DX upon dt और हमें इसका अपकलन करना है तो हम क्या करेंगे d upon dt ए ब्रैकेट का कोश्टी प्लस के सैंटी दिखेंगे dx upon dt बराबर d upon dt की अंदर गुणा कर देंगे तो देखें ब्रैकेट के d upon dt कोश्टी प्लस के देखें d upon dt की अंदर गुणा तो d upon dt 사ांटी dx अप्लस d बराबर ए का ए नुई-नुई देख कोश्टी का अपकलन क्या होगा माइनस के सैंटी प्लस के और कोश्टी का अपकलन क्या होगा कोश्टी तो देखें हमने x का तब कलन कर लिया अब करेंगे हम y का अब कलन तब y बराबर मार पास क्या था देखे हमार पास y बराबर था a bracket के साइंटी माइनस के कोश्टी तब क्या करेंगे हम दोनों पक्षों में अब कलन कर देंगे देखे y का अब कलन होगा dy upon dt यहां होगा d upon dt किसका आपकलन करना हम है a bracket के sin t minus के cos t अब लिखेंगे dy upon dt देखें यह d upon dt की नहीं bracket के अंदर बुणा कर देंगे तो यह हो जायागा a bracket के d upon dt sin t का आपकलन minus d upon dt cos t का आपकलन लिखेंगे dy upon dt a dy upon dt बराबर a sin t का आपकलन करना तो काइम होगा cos t में sorry दोस्तों जो cos t का sin t का आपकलन होगा वो plus के cos t में होगा और जो cos t का आपकलन होगा होगा minus के sin t में तो लिखेंगे dy upon dt dt पराबर a cos t देखें देखें, minus minus पलस हो जाएंगे और sin t देखें, हमने dy, y का भी अपकलन कर दिया और हमने x का भी अपकलन कर दिया अब हमें dy upon dx याद करना था हमने उसका फोर्मूला क्या बताया था आपको dy upon dx बरावर dy upon dt और dx upon dt यह बताया था हमने आपको फोर्मूला तो हम क्या करेंगे dy upon dt की जो value थी उसा put कर देंगे और dx upon dt की जो value थी उसा put कर देंगे तो dy upon dt की value का थी हमारे पास a cos t plus k sin t upon अब dx upon dt की value क्या थी हमारे पास देखिए dx upon dt की जो value थी हमारे पास थी वो a bracket के minus के sin t plus के कोश्टी तो हम इस value को put कर देंगे तो देखिए हमने dx upon dt की value put कर दिया है अब हम क्या करेंगे देखिए जो कट रहा हो से काट देंगे दे a से a कट रहा है अब हम क्या करेंगे हमारे पास dy upon dx की value आगे था हम इसे देखिए हमारे पास जो अब बचा है वो बचा है dy upon dx बरावर कोश्टी पिलस के sin t upon minus के sin t plus के कोश्टी तो हमने इसका अब कलन गुणा ज्याद कर दिया या हमने इसके dy upon dx की value प्राप्त कल लिया अब आते हैं पिरसा नमबर 4 पर देखिए हमारे पास पिरसा नमबर 4 है यदि x बरावर sin inverse bracket के 2t upon 1 plus के t square तता y बरावर tan inverse bracket के 2t upon 1 minus के t square तो सिद्ध कीजिये की dy upon dx प्राप्त बरावर 1 तो देखिए हमें पहले हमें दो पत्ते दे गई x और y जिसका हमें अब कलन करना है और dy upon dx का मान 1 लेका आना है तो देखिए हम पहले x का अब कलन करेंगे फिर y का तो हम पहले x की value लिख लेते हैं हमें पास x बरावर है sin inverse 2t upon 1 प्लस के t square तो देखिए हमने आपको बताया था कि जहाँ 1 प्लस के s square यब 1 प्लस के t square आ जाए तो उस x या t के स्थान पर आपको 10 टिता मानना है तो हम क्या करेंगे इस t के स्थान पर 10 टिता माननेंगे तो लिखेंगे मानन t बरावर 10 टिता तो हमने क्या कर रहा है हमने t बरावर 10 टिता मान दिया था हम t के स्थान पर क्या value put करेंगे 10 टिता तो लिखेंगे x बरावर sin inverse bracket के 2 t के स्थान पर क्या रखना 10 टिता अपोन 1 प्लस के यहां भी T है था हमें क्या रखना 10 ठीटा, स्क्वार्ट चड़ रहाते ही हो जाएगा 10 स्क्वार्ट ठीटा X बराबर साइन इन्वर्स देखें 2 10 ठीटा अपून 1 प्लस के 10 ठीटा साइन 2 ठीटा बस उतर होता है तो हम इसे साइन 2 ठीटा लिखे देंगे अब क्या करेंगे देखें साइन इन्वर्स से यह साइन ठीटा कट जाएगा अब हमारे पास बचा 2 ठीटा तो हम इसे लिखे लगे X बराबर 2 ठीटा देखें अब हम ठीटा की बेलु लिखा लेते हैं थीटा की बेल भी कैसे लिखा लेंगे? जो हमने T बराबर 10 थीटा माना था ना, हम इस T न को left hand side ले जाएंगे., इससे हमारी थीटा की बेली लीक जाएगी. तो हम लेखेंगे वे थीटा बराबर, जब इस T को हम left hand side ले जाएंगे, then ten inverse T हो जायागो. 10 inverse T तो हम ठीटा बराबन रख सकते हैं 10 inverse T तो हम लिखेंगे X बराबन 2 ठीटा के स्थान पर क्या लिखना 10 inverse T ता हम अब nog 10 inverse T का AppCorn करना है तो हम क्या करेंगे दोनों पक्षों में AppCorn कर देंगे तो X का AppCorn क्या होगा Dx upon dt और हमें क्या करना 10 inverse T का करना तो हम 2 ले लेंगे और D upon DT 10 inverse T का अपकलन करेंगे तो यहाँ जाएगा dx upon dt बराबर 2 देखे 10 inverse T का अपकलन होगा 1 upon 1 पिलस के T square अब क्या करेंगे हम इस 2 के नीचे भी हम बन मान लेंगे और सीधी सीधी की गुणा कर देंगे तो लिखेंगे dx upon dt तो देखें इसका यह हो जाएगा जब सीधी गुणा करेंगे तो उपर 2 हो जाएगा नीचे आगा 1 पिलस के T square तो हमने क्या करा एक्स का हमने अपकलन जाद कर लिया है हमने dx upon dt की value लिका लिये अब हम क्या करेंगे हम अब y का मान लिका लेंगे हम y का अपकलन करेंगे तो आप y के value क्या थी हमारे पास देखे हमारे पास जो y की value थी वे थी हमारे पास 10 inverse bracket के 2t upon 1 minus के t square तो हम क्या करेंगे देखे हमने बताया था आपको कहीं 1 minus के s square 1 minus के t square आ जाए तो उसके इस्थान पर आपको क्या मानना होगा हमें t के या x के स्थान पर क्या मानना होगा हमें 10 theta मानना होगा तो हम लिखेंगे माना t बराबर 10 theta हमने क्या कर लिए आप 1 minus के t के स्थान पर 10 theta मान दिया तो हम t अब value हम put कर देंगे t के स्थान पर 10 theta की लिखेंगे y बराबर 10 inverse 2 t के स्थान पर क्या मानना होगा तो 10 theta यहाँ जाग 1 देखे, T स्कौार्ट चटड़ा है यह हो जाएगा 10 स्कौार ठीटा देखे, 2 10 अपौन 1 माइनस के 10 स्कौार का सूतर होता है ने टू ठीटा तो हम इसे टैन टू ठीटा लग देंगे हमने उल्टा कर जाए इसका हमने इस टैन टू ठीटा का जोई शूतर है ना हमने 10 2 theta में कट जा है बलब 10 inverse से 10 खट जाएगा अब हमारे पास बाचा कर 2 theta तो हम लिख लेंगे y बराबर 2 theta अब हम क्या करेंगे अब theta की value लिका लेंगे तो theta की value कैसे लिका लेंगे हमने टी बराबर 10 theta माना था तो हम क्या करेंगे जो चैन है न इसे left hand side ले जाएगे और theta की value लिका लेंगे तो देखिए theta बराबर जब ten को left hand side लेगे जाएगे तो यह हो जाएगा 10 inverse तो हम theta बराबर लिख सकते 10 inverse तो आप क्या करेंगे हम ठीट अगिस्तान पर 10 इंवर्ष्टी लिखेंगे लिखेंगे य बराबर ठीट अगिस्तान पर 10 इंवर्ष्टी अब क्या करेंगे हम 10 इंवर्ष्टी का अपकलन करेंगे तो लिखेंगे दोनों पक्षों में अपकलन करने पर तो लिखेंगे दोनों पकलन होगा dy upon dt 2 को ले लगे बहार और क्या करेंगे dy upon dt 10 इंवर्ष्टी का अपकलन करने तो देखेंगे dy upon dt 2 देखेंगे 10 इंवर्ष्टी का अपकलन क्या होगा 1 upon 1 पिलस के t-square अब क्या करेंगे हम 2 सीरी सिरी उड़ा पर लेंगे तो लिखेंगे do1 पिलस के t-square अब हमने देखिए y का भी अपकलन कर लिया x का भी अपकलन कर लिया अब हम क्या करेंगे dy upon dx का मान लिका लेंगे तो dy upon dx का हमने फोर्मूला आपको बताये था dy upon dx बराबर होता है dy upon dt upon dx upon dt तो देखे dy upon dt की value किया थी हमारे पास तो अपोन बन प्लस के t square तम ये value पुट कर देंगे dx upon dt की क्या value आई थी हमारे पास देखे हमारे पर dx upon dt की जो value थी होती तो अपोन बन प्लस के t square तम इस value होई पुट कर देंगे होँ है यहां हम लिखेगे टो अपन बन प्लस के t square देखेगे टो अपन 204 प्लस के t square एपन तो अपन एकिन को कड़ जानगे उपन निचे है दोनों समान मान अपन नीचे सकड़ जाएगे तो यह आजाए इससकि कि जो मान आयागा dy upon dx का वो आयागा one तो हमने हमारा सवाल क्या हो गया सिद्ध हो गया कि dy upon dx वरावर one ही है तो यह आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो लाइक करें सस्कारब करें यह कोई परहिस आने है तो मेरे कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें